कार्रवाई से हम लोग को अब कोई डर नहीं है। नहीं, हमको पांच अटेम्प्ट नहीं चाहिए, हम लोग ऑलरेडी परीक्षा पास कर चुके हैं।
कितना परीक्षा हम लोग दे, एक बार दस्ता परीक्षा दे के आए हैं, फिर देने के लिए अथी कर रहा है लोग कि परीक्षा दीजिए। क्यों परीक्षा दे भाई? तो विधानसभा है, मुख्यमंत्री हैं, वो लोग परीक्षा दे ना तो पता चलता है कैसे परीक्षा होती है। कार्रवाई होगा तो उनको भी कार्रवाई होगा, देखा जाएगा कितना हिटलरशाही अब नहीं चलेगा।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, बिहार में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव की जिम्मेदारी जब से K K Pathak ने उठाई है, उनके आदेशों से हमेशा शिक्षकों के अंदर एक नाराजगी ही देखने को मिली है। और जिस तरीके से कुछ दिन पहले बिहार के नियोजित शिक्षकों को लेकर उन्होंने सरकार को अनुशंसा भेजी, जिसमें कहा कि सक्षमता परीक्षा जो पास करेगा वही राज्यकर्मी का दर्जा हासिल करेगा और इस परीक्षा में बैठना भी अनिवार्य होगा, अगर नहीं बैठेंगे तो फिर वो नियोजित शिक्षक भी नहीं रहेंगे। और उनके इस अनुशंसा ने नियोजित शिक्षकों को भड़का दिया है। बिहार में साढ़े तीन से चार लाख ये नियोजित शिक्षक हैं और हर जिले में इनकी नाराजगी, इनका गुस्सा देखने को मिल रहा है। लेकिन आज अभी से कुछ देर पहले राजधानी पटना में जो नियोजित शिक्षक हैं उन्होंने एक मशाल जुलूस भी निकाला है। देखिए, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस प्रकार से जो भड़के हैं नियोजित शिक्षक वो मशाल जुलूस लेकर सड़कों पर आपको नजर आ रहे हैं। K K Pathak के खिलाफ खूब नारेबाजी हो रही है, क्योंकि K K Pathak के फरमान से वो काफी ज्यादा नाराज और गुस्से में है। बात केवल सक्षमता परीक्षा की ही नहीं है, इसके अलावा जिस तरीके से तमाम शिक्षकों के तरफ से कहा गया था कि वो विधानसभा का घेराव करेंगे, सरकार के खिलाफ आंदोलन करेंगे, वैसे में शिक्षा विभाग ने इन शिक्षकों को चेतावनी देते हुए एक फरमान जारी किया तमाम जिला अधिकारियों को और कहा कि जो भी शिक्षक शिक्षण कार्य में बाधा उत्पन्न करता है, यानी कि पढ़ाई लिखाई का कार्य छोड़कर आंदोलन करता है, विधानसभा घेरता है, उन्हें चिन्हित करके उन पर कार्रवाई की जाए। और उससे इन शिक्षकों की नाराजगी और ज्यादा बढ़ गई है। सक्षमता के बाद कार्रवाई के फरमान ने इनको और ज्यादा गुस्से में ला दिया है और ऐसे में आज राजधानी पटना में ये तमाम शिक्षक जो है वो मशाल जुलूस लेकर नारेबाजी करते नजर आए। इनकम टैक्स चौराहे से लेकर आर ब्लॉक तक ये इनका जो मशाल जुलूस का प्रदर्शन था वो निकला।
उस हालांकि बीच में पुलिस के तरफ से बल का भी प्रयोग कर इन्हें तितर-बितर करने की कोशिश की गई है, लेकिन इस मशाल जुलूस में K K Pathak के खिलाफ खासकर खूब नारेबाजी हुई है। और इसके अलावा क्या कुछ इन शिक्षकों के तरफ से कहा जा रहा है वो पहले हम आपको सुनाते हैं।
कार्रवाई से हम लोग को अब कोई डर नहीं है।
तेरह फरवरी को कितने संख्या में आप लोग रहेंगे?
पूरे बिहार के जितने नियोजित टीचर हैं सब विधानसभा का घेराव करेंगे।
पांच अटेम्प्ट आप लोग को नहीं चाहिए?
नहीं, हमको पांच अटेम्प्ट नहीं चाहिए। हम लोग ऑलरेडी परीक्षा पास कर चुके हैं, तो फिर हमें परीक्षा देने की क्या आवश्यकता है?
आज आप लोगों ने क्या ब- बताने की साबित की है? आप
आज हम लोग का मशाल जुलूस था और हम अपनी एकता को साबित करने के लिए और राज्य सरकार से राजकर्मी का दर्जा के लिए आज हम लोग ने मशाल जुलूस का आयोजन किया है।
कार्रवाई से डर नहीं?
कोई कार्रवाई से डर नहीं है।
विधानसभा घेरिएगा?
हाँ, एकदम घेरेंगे।
कितना परीक्षा हम लोग दे, एक बार दस्ता परीक्षा दे के आए हैं, फिर देने के लिए अथी कर रहा है लोग कि परीक्षा दीजिए। क्यों परीक्षा दे भाई? परीक्षा देने के लिए हम लोग तैयार नहीं हैं।
परीक्षा नहीं दीजिएगा?
नहीं, एकदम नहीं देंगे। क्यों? दस बार परीक्षा लिया जाता है न, तो उसी लोग दे जो विधानसभा है, मुख्यमंत्री हैं, वो लोग परीक्षा दे ना तो पता चलता है कैसे परीक्षा होती है। हम लोग भी तैयार है ना, तो पूरा टीचरों को ले, जो निन्यानवे बैच के है, आयु सब बैच के लोग हैं, उसमें पूरे हर एक विभाग में लीजिए परीक्षा, हम लोग तैयार हैं।
हर विभाग में लिया जाए।
मैंने सब विभाग का लिया जाए।
हाँ, सब विभाग के लिया जाए। ये कितना चलेगा हिटलरशाही?
तो आप लोग आप लोग एग्जाम नहीं दीजिए, कार्रवाई होगी विधानसभा
हाँ, कार्रवाई होगा, हम लोग समझ लेंगे कार्रवाई।
समझ लो।
हाँ हाँ, कार्रवाई होगा तो उनको भी कार्रवाई होगा, देखा जाएगा कितना हिटलरशाही अब नहीं चलेगा, बहुत ही अंत किए हुए हैं।
तो अभी आपने सुना किस तरीके से जो प्रदर्शनकारी शिक्षक थे जो इस मशाल जुलूस में आए हुए थे उनके तरफ से अपनी बात रखी गई है। बात सक्षमता की जरूर है राज्यकर्मी का दर्जा हासिल करने के लिए, लेकिन अनिवार्यता को लेकर भी नाराजगी है, तीन मौके को लेकर नाराजगी है और उससे भी ज्यादा नाराजगी है प्रदर्शन रोकने के लिए K K Pathak की तरफ से जो फरमान जारी किया गया है। और इसको लेकर इन ये जो तमाम नियोजित शिक्षक हैं वो अब रुकने के मूड में नजर नहीं आ रहे हैं और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस फरमान के जरिए आग में घी डालने का काम K K Pathak की तरफ से किया गया है और वो मानने वाले नहीं हैं। अपने हक के लिए वो लड़ेंगे, विधानसभा का घेराव भी वो करेंगे अगर सरकार उनकी बात नहीं मानती है। अब देखना होगा कि नियोजित शिक्षक और जो सरकार है उसके बीच किस प्रकार से सामंजस्य स्थापित हो पाता है। हालांकि अब तक K K Pathak के अनुशंसा पर कैबिनेट की मुहर नहीं लगी है, लेकिन इसी बीच बिहार विधानसभा में बजट सत्र शुरू होगा, सरकार जो है वो बहुमत परीक्षण से भी गुजरेगी और वैसी परिस्थिति में शिक्षकों की चुनौती सरकार के लिए और ज़्यादा परेशानी खड़ी कर सकती है। अब देखना है कि ये नियोजित शिक्षक क्या कुछ आगे अपनी रणनीति बनाकर अपने लिए जो मांग है वो सरकार से पूरी करवाने में कैसे कामयाब हो पाते हैं। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।